नमस्कार, मैं हूं अर्जिता मिश्रा और स्वागत है आपका India Public Khabar के स्पेशल बुलेटिन में, जिसमें हम आपको रूबरू कराते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से विस्तार से। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला। पीएम Narendra Modi ने आज सत्तर हजार से ज्यादा युवाओं को नौकरी का नियुक्ति पत्र बांटा है। पीएम ने कहा कि केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों में युवाओं को नौकरी मिली है। आप सभी युवाओं को, आपके परिजनों को बहुत बहुत बधाई। विकसित भारत की संकल्पना से सिद्धि के लिए हमारी सरकार युवाओं की प्रतिभा और ऊर्जा को सही अवसर देने के लिए प्रतिबद्ध है। राष्ट्रीय Rozgar Mela में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रधानमंत्री Narendra Modi ने कहा कि सत्तर हजार से ज्यादा युवाओं को केंद्र सरकार और विभिन्न विभागों में सरकारी नौकरी मिली है। आप सभी को बधाई। एनडीए और भाजपा शासित राज्यों में सरकारी नौकरी देने की प्रक्रिया तेज गति से चल रही है। कल ही मध्य प्रदेश में बाईस हजार से ज्यादा शिक्षकों को नियुक्ति पत्र सौंपे गए। उधर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हम संरक्षक Jitan Ram Manjhi ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से Delhi में मुलाकात की। गुरुवार को Jitan Ram Manjhi अपनी पार्टी के कुछ नेताओं के साथ शाह से मिलने पहुंचे थे। Jitan Ram Manjhi पर्वत पुरुष दशरथ मांझी, बिहार के प्रथम मुख्यमंत्री, बिहार केसरी श्री कृष्ण सिंह और लोक नायक जयप्रकाश नारायण को भारत रत्न देने की मांग लेकर अमित शाह से मिलने पहुंचे। इसके साथ ही Jitan Ram Manjhi ने गया के मिलिट्री रेज को लेकर भी शाह से मुलाकात की। मांझी ने शाह को बताया कि मिलिट्री रेज की वजह से आज आए दिन लोगों को जान गंवानी पड़ रही है और उन्हें कोई भी मुआवजा नहीं मिलता है। अभी हाल ही में होली के दिन तोप का गोला गिरने से गया में एक ही परिवार के तीन लोगों की मौत हो गई थी। मांझी ने गृह मंत्री से इस पर ठोस कदम उठाने और पीड़ित परिवार को मुआवजा दिलाने की मांग की। इस बीच केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री Piyush Goyal इटली की दो दिवसीय यात्रा पर कल रोम पहुंचे। उन्होंने इटली के उप प्रधानमंत्री एंटोनियो ताजानी से मुलाकात की। दोनों नेताओं ने द्विपक्षीय व्यापार और आर्थिक संबंधों की विस्तार से समीक्षा की। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय में एक वक्तव्य में कहा कि दोनों नेताओं ने कई मुद्दों पर विचार साझा किए और ये चर्चा की कि भारत और इटली के बीच व्यावसायिक और आर्थिक गतिविधियों को अन्य क्षेत्रों में किस तरह से विस्तार दिया जा सकता है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि भारत आज वैश्विक दक्षिण का प्रतिनिधित्व करता है। विकासशील देशों और कम विकसित देशों की आवाज होने के नाते न केवल हमारे लोगों के लिए बेहतर जीवन प्रदान करने में सबसे आगे रहा है, बल्कि अन्य देशों के लिए लोगों के लिए बेहतर भविष्य में भी योगदान दे रहा है।
A large part of the world which for several years did not have a voice. India today, representing the global south, being the voice of the developing countries, the voice of the less developed countries, has been at the forefront Of not only providing for a better life for our people, but also contributing to a better future for people in other parts of the world, particularly in countries which have also been left behind in the development pro- process.
दूसरी तरफ विदेश मंत्री S Jaishankar ने कहा है कि जो ताकतें दशकों से भारत के खिलाफ सीमा पार आतंकवाद में लिप्त हैं, वो अब जानती हैं कि ये एक अलग भारत है जो अब उन्हें हर चीज का जवाब देगा। Uganda में भारतीय समुदाय को संबोधित करते हुए विदेश मंत्री ने ये बात कही। Uganda में बुधवार को भारतीय समुदाय को संबोधित करते हुए जयशंकर ने देश को नए भारत में बदलने की बात कही। भारत की सीमाओं पर सामने आने वाली चुनौतियों के बारे में बोलते हुए जयशंकर ने आगे कहा कि आज लोग एक नए भारत को देखते हैं जो लड़ने को तैयार है और भारत जो हर तरह से राष्ट्रीय सुरक्षा चुनौतियों का सामना करेगा। वहीं उन्होंने कहा कि इस साल जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत कर रहा है। भारत अपनी अध्यक्षता में जी ट्वेंटी ढांचे में Global South की चिंताओं को शामिल करने की कोशिश कर रहा है।
Today, of course, uh, in India, uh, we are very uh, preoccupied uh, with our chairship of the G20. We are doing it differently in the sense that no other chair of G20 made an effort to consult all the countries of the Global South and asked them, saying, look, you are not on the table. So what are your interests? What is, what are the things you want? What are your concerns that we can put on the table?
रुक करते हैं अगली खबर की तरफ। उमेश पाल हत्याकांड में यूपी stf ने बड़ी कार्रवाई की है। माफिया अतीक अहमद के बेटे असद और शूटर गुलाम अहमद का encounter कर दिया गया है। यूपी stf ने ये कार्रवाई jhansi में की। उमेश पाल हत्याकांड में 5 लाख के इनामी असद और शूटर गुलाम का encounter कर दिया जा चुका है। प्रयागराज stf की टीम ने दोनों को jhansi में मार गिराया। उमेश पाल की हत्या के बाद से पांचों शूटर फरार चल रहे थे। इनमें से असद और गुलाम को आज stf ने मार गिराया है, जबकि पुलिस ने घटना के 4 दिन बाद encounter में अरबाज को भी मार गिराया। 6 मार्च को उस्मान उर्फ विजय को भी encounter में ढेर कर दिया गया था। यूपी stf ने माफिया अतीक अहमद के बेटे असद का encounter कर दिया। बताया जा रहा है कि इसी के साथ शूटर गुलाम भी ढेर हो गया है। यूपी stf ने इस encounter को jhansi में अंजाम दिया है। इस मामले को लेकर यूपी stf के एडीजी अमिताभ यश ने कहा कि stf की टीम पिछले 1.5 महीने से asad ahmad और गुलाम को ट्रेस कर रही थी। एडीजी ने आगे बताया कि एक बार तो शूटर गुलाम केवल 5 मिनट की देरी से मिस हो गया था, लेकिन इस बार टीम को सफलता हाथ लग ही गई। टीम ने असद और गुलाम को jhansi में लोकेट कर लिया। उन्होंने कहा कि डिप्टी एसपी विमल और नवेंदु इस पूरे ऑपरेशन को लीड कर रहे थे। पुलिस का एसओपी होता है कि अपराधियों को जिंदा पकड़ा जाए। stf ने जब इन्हें चैलेंज किया तो इन्होंने फायरिंग कर दी। ये जवाबी कार्रवाई में मारे गए हैं। टीम को उनके पास से फॉरेन मेड हथियार भी मिले हैं।
कैसे नैरो डाउन किया इसके बारे में हम यहाँ डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन आज काफ़ी मेहनत के बाद stf की टीम ने फाइनली इनको ट्रैक डाउन करने में इनको सफलता प्राप्त हुई। हमें पहले से जानकारी थी कि इनके पास सोफिस्टिकेटेड वेपन्स हैं, stf टीम पूरी तैयारी के साथ थी। और jhansi में आज जो मुठभेड़ हुई है इसमें असद और gulam जो इस घटना के प्रमुख शूटर्स थे वो मारे गए हैं। इस घटना को पूरे देश ने लगभग लाइव देखा था क्योंकि सीसीटीवी फुटेजेस उपलब्ध थे। ऐसे व्यक्ति को पकड़ना बहुत आसान नहीं था, लेकिन फाइनली आज ट्रैक डाउन करके इनको इनके साथ जो encounter हुआ उसमें दोनों मारे गए।
उमेश पाल हत्याकांड में फरार चल रहा पांच लाख का इनामी और माफिया अतीक अहमद का बेटा असद अपने साथी gulam के साथ stf की मुठभेड़ में मारा गया। गुरुवार दोपहर stf के डिप्टी एसपी नरेंद्र कुमार और डीएसपी विमल कुमार की अगुवाई में stf को असद के jhansi में होकर गुजरने की सूचना मिली थी। बेटे असद के encounter की खबर सुनते ही mafia Atiq Ahmed court room में फूट फूट कर रोने लगा। अतीक खुद को संभाल नहीं पा रहा था। अतीक जमीन पर बैठ गया। कोर्ट में yogi adityanath जिंदाबाद के नारे लगाए गए। इस दौरान कोर्ट में मौजूद अशरफ ने अतीक को संभाला। encounter पर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि हम कानून व्यवस्था के मुद्दे पर बिल्कुल भी समझौता नहीं करने वाले, एक एक माफिया को मिट्टी में मिलाकर ही दम लेंगे। उन्होंने कहा कि एक अपराधी का ऐसा अंजाम बताता है कि माता-पिता को ध्यान रखना चाहिए कि वो बच्चों को अपराधी नहीं बनाएंगे और उन्होंने अपराधी नहीं बनाया होता तो अतीक के बेटे का भी ऐसा हश्र नहीं होता। इससे इतर अखिलेश यादव और मायावती ने ट्वीट कर इस कार्रवाई पर सवाल खड़े किए हैं। सपा प्रमुख ने ट्वीट करते हुए लिखा है कि झूठे encounter करके भाजपा सरकार सच्चे मुद्दों से ध्यान भटकाना चाह रही है। भाजपाई न्यायालय में विश्वास ही नहीं करते। आज के और हालिया एनकाउंटरों की भी गहन जांच पड़ताल हो और दोषियों को छोड़ा ना जाए। सही गलत के फैसलों का अधिकार सत्ता को नहीं होता है। भाजपा भाईचारे के खिलाफ है। वहीं मायावती ने लिखा कि प्रयागराज की अतीक अहमद की बेटी और एक अन्य की आज पुलिस मुठभेड़ में हुई हत्या पर अनेकों प्रकार की चर्चाएं गर्म हैं। लोगों को लगता है कि विकास दुबे कांड के दोहराए जाने की उनकी आशंका सच साबित हुई, इसलिए पूरे घटना के तथ्य और सच्चाई जनता के सामने आ सके, इसके लिए उच्च स्तरीय जांच जरूरी है।
खोजने के लिए उत्तर प्रदेश की पुलिस और stf पिछले 45 दिनों से लगातार प्रयास कर रही थी। आज jhansi में पुलिस से मुठभेड़ में वह मारे गए हैं, यह सूचना मुझे मिली है। मैं पूरी stf टीम को बधाई देता हूं और जो अपराध करेगा वो बचेगा नहीं, या तो फांसी में चढ़ेगा और अगर पुलिस के सामने सरेंडर नहीं करेगा तो पुलिस को जवाबी कार्रवाई करनी पड़ती है। ये बहुत ऐतिहासिक कार्रवाई है, बहुत बड़ा संदेश है और अपराध करने वालों को ये है कि अब अपराध करने वालों की राजनीति का युग समाप्त हो गया है, इसलिए अपराध का रास्ता छोड़ करके सही रास्ते पे आवें और जो अपराधी आज भी भागे भागे फिर रहे, अभी भी पुलिस के सामने वो आत्मसमर्पण कर दे, न्यायालय के सामने आत्मसमर्पण कर दे।
उत्तर प्रदेश stf ने आज माफिया अतीक अहमद के बेटे और उमेश पाल हत्याकांड के आरोपी asad ahmad को jhansi में मार गिराया। जिस वक्त यह encounter हुआ ठीक उसी वक्त प्रयागराज की सीजेएम कोर्ट में अतीक अहमद और उसके भाई अशरफ पेश हुए थे। दोनों को 14 दिन की पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया है। asad ahmad और शूटर gulam मोहम्मद के encounter के बाद जब पत्रकारों ने उमेश पाल की मां और पत्नी से इस बारे में उनकी राय जाननी चाहिए तो उन्होंने बार बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री yogi adityanath का शुक्रिया अदा किया। उमेश पाल की पत्नी जया पाल और मां शांति पाल ने कहा कि yogi राज में देर है पर अंधेर नहीं, सरकार जो कर रही है अच्छा कर रही है। दोनों ने ही मुख्यमंत्री के प्रति आभार व्यक्त किया और कहा कि उन्होंने जो किया वो अच्छा किया, हमने सब मुख्यमंत्री yogi पर छोड़ दिया है।
मतलब जो हम चिल्ला रहे थे कि उनका encounter किया जाए, तो मेरे हाथ में नहीं था, मेरा कहना कहना था। लेकिन मैं इस समय मुख्यमंत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ और पुलिस विभाग के ऊपर जो कि उन लोगों ने मुख्यमंत्री का आदेश था, जो यहाँ के मुख्यालय जितने पुलिस प्रशासन के हैं, उन्होंने अपना फर्ज अदा किया, जो उनको करना चाहिए उन्होंने अच्छा न्याय किया।
वहीं असद के encounter के बाद राजनीति अपने चरम पर है। इसी बीच बीजेपी नेता गिरिराज सिंह ने नीतीश कुमार को नसीहत दे डाली। गिरिराज सिंह ने कहा कि उत्तर प्रदेश में yogi adityanath की सरकार किसी के साथ गलत नहीं करती है, वहां सभी को एक समान माना जाता है। उन्होंने कहा कि यूपी में लाउडस्पीकर पर रोक लगी तो सभी के लिए लगी, ना कि किसी एक धर्म के लोगों के लिए। गिरिराज सिंह ने कहा कि yogi adityanath ने कहा था कि अपराधी या तो अपराध छोड़ो या फिर राज्य को छोड़ो। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार को yogi adityanath से सीख लेनी चाहिए। यूपी की जनता अपने आप को सुरक्षित महसूस करती है तो वहीं बिहार की जनता खुद को असुरक्षित महसूस करती है। कानून व्यवस्था पर नीतीश कुमार को yogi adityanath से सीख लेनी चाहिए।
देखिए, लॉ एंड ऑर्डर अगर देखना हो कि लॉ एंड ऑर्डर किसको कहते हैं, सामान्य नागरिक कैसे अपने को सुरक्षित महसूस करता हो, तो बिहार के मुख्यमंत्री को भी yogi जी से सीख लेनी चाहिए।
इसी के साथ इस स्पेशल बुलेटिन में बस इतना ही, लेकिन देश और दुनिया की खबरें अभी बाकी हैं, इसलिए सब्सक्राइब करें India Public Khabar के यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।